हेलो, मैं हूं CA Rajat Agrawal और आज हम देखेंगे टीडीएस का चालान किस तरीके से पे करना है। तो सबसे पहले हमें जाना है इनकम टैक्स की वेबसाइट। तो हम गूगल में ही टाइप कर लेते हैं इनकम टैक्स लॉगिन। जैसे ही आप ये एंटर करेंगे आपको पहली साइट ही मिलेगी e portal dot income tax dot G O V dot in. तो आप इस पर क्लिक कर लें। तो जैसे ही आप ये ई पोर्टल पे जाएंगे इनकम टैक्स के, यहाँ पे आपको वो पैन नंबर पुट करने के लिए बोलेगा। तो यहाँ पे आपको पैन नंबर डालना है और फिर कंटिन्यू करना है, फिर अपना पासवर्ड यूज़ करना है। जैसे ही आप ये लॉगिन कर लेंगे इस तरीके से आपको डैशबोर्ड दिखना चालू हो जाएगा। आपको डैशबोर्ड में, डैशबोर्ड में जाना है ई फाइल में, ई फाइल के अंदर E-Pay Tax के अंदर जाना है। E-Pay Tax में अब यहाँ पे देख लीजिए ये जो लॉगिन है ये टीडीएस वाले पोर्टल पे लॉगिन हुआ है। तो अब यहाँ पे हम चालान बना सकते हैं। हमें जाना है न्यू पेमेंट पे। न्यू पेमेंट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे Assessment Year सिलेक्ट कर लेना है। तो अगर हम पेमेंट कर रहे हैं अप्रैल 2023 का, तो वो फाइनेंशियल ईयर हो गया 23-24 और Assessment Year हो गया 24-25, एक और आगे का रहता है। तो फाइनेंशियल ईयर 23-24 के लिए Assessment Year 24-25 हमें सिलेक्ट करना है। ये 24-25 सिलेक्ट करने के बाद हमें प्रोसीड करना है पे टीडीएस पे, और यहाँ पे हमें सिलेक्ट कर लेना है second option payment of employees other than government employees. अगर हमारे सैलरी का हम अगर टीडीएस डिडक्ट कर रहे हैं तो हमें ये सेकंड ऑप्शन चूज करना है 92B वाला। नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ है और उनकी हम सैलरी पे टीडीएस डिडक्ट करने वाले हैं। कंटिन्यू। अब यहाँ पे आपको जो भी आपका टीडीएस अमाउंट है वो आप फिल कर लीजिए। जैसे यहाँ पे अभी हमारा टीडीएस अमाउंट है मान लो 15,600, ये हमने फिल कर लिया टैक्स अमाउंट। और फिर अगर हमारा कोई इंटरेस्ट अगर कुछ भी नहीं है तो इसको सब ब्लैंक छोड़ सकते हैं, जीरो जीरो रहेगा। और यहाँ पे हम कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे। जैसे ही कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस आ जाएंगे। तो ये रहे सारे net banking के ऑप्शंस। Net banking पे आप यहाँ पे अगर आपको आपके बैंक नहीं दिख रहा है तो आप अदर पे चले जाइए। अदर पे जाने के बाद आपको यहाँ पे आपके जो दूसरे बैंक्स हैं वो यहाँ पे आपको दिखने चालू हो जाएंगे, तो आप वो सिलेक्ट कर सकते हैं। या तो फिर आप debit card की मदद से कर सकते हैं, काउंटर पेमेंट कर सकते हैं। R T G S N E F T का एक ऑप्शन रहता है, चालान बना के करना पड़ता है, ये भी चालान बना के बैंक में जाके करना पड़ता है। और एक है लास्ट पेमेंट गेटवे। अगर ये सारे ऑप्शंस में अगर आपको कुछ नहीं समझ में आ रहा है, जो नहीं मिल रहा है, तो आप पेमेंट गेटवे पे चले जाइए और यहाँ पे कोई भी एक पेमेंट गेटवे चूज़ कर लीजिए। तो कई बार क्या होता है कि अगर आपकी net banking अगर आपको यहाँ पे नहीं दिख रही है तो वो हो सकता है कि पेमेंट गेटवे के थ्रू जाने के बाद उसके अंदर में फिर आपके बहुत सारे ऑप्शंस दिखते हैं, वहाँ पे आपको मिल जाए। वहाँ पे UPI पेमेंट का भी ऑप्शन रहता है, जैसे गूगल पे, फ़ोन पे, पेटीएम, ये सब से भी अगर आपको पेमेंट करना है तो आप यहाँ पे कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको पेमेंट गेटवे की मदद लेना पड़ेगा। पेमेंट गेटवे पे जाने के बाद आपको एक फिर से एक पेमेंट गेटवे का के ऑप्शंस आएंगे, वहाँ पे आप सिलेक्ट कर सकते हैं जो भी ऑप्शन आपको चूज़ करना है। तो इस तरीके से आप यहाँ पे पेमेंट कर सकते हैं। पेमेंट करने के बाद ये आपको यहाँ पे CHALLAN NO. और आपको जो ड-, दूसरी डिटेल्स है वो यहाँ पे आपको मिल जाएगी, बी एस आर कोड जो कि आपकी रिटर्न फाइलिंग में काम आने वाली है। Thank you so much.